हेलो स्टूडेंट, आज का जो मेरा सेशन है एक इंपॉर्टेंट सेशन है उन लोगों के लिए, स्पेशली फॉर गर्ल्स के लिए, जो कि indira gandhi delhi technical university for womens के लिए फॉर्म अप्लाई करना चाहती हैं। ये एक दिल्ली का, जैसे आपने दिल्ली यूनिवर्सिटी सुना है डीयू, उसी तरह से एक रेपुटेड कॉलेज है indira gandhi delhi technical university for womens, जिसमें हमारे यहाँ से लास्ट ईयर एक बच्ची ईशू गोयल, जिसकी ऑल इंडिया फर्स्ट रैंक थी, उसने ज्वाइन भी किया। तो मैं आपको इसकी पूरी इंफॉर्मेशन दूँगा, उसके डिटेल के बारे में बताऊँगा कि आप इसका फॉर्म कैसे भर सकते हैं, क्योंकि इसके फॉर्म भरने की लास्ट डेट है थर्टीएथ जून और exam next month tenth of July को होगा ऑनलाइन। सबसे अच्छी बात है इस कॉलेज के बारे में बता दूँ कि एक तो ये कॉलेज दिल्ली में है और दूसरी इंपॉर्टेंट बात ये वुमेन्स के लिए, तीसरी इंपॉर्टेंट बात कि प्लेसमेंट बहुत अच्छे हैं और एवरेज और हाईएस्ट सैलरी पैकेज भी काफी अच्छा है। तो इसके फॉर्म भरने के लिए आपको क्या करना होगा, मैं one by one step by step आपको पूरा प्रोसीजर बताता हूं। सबसे पहले आप जब गूगल पे जाएंगे तो गूगल पे जाने के बाद आप लिखिएगा igdtuw। जैसे ही ये लिखेंगे आपको पहला, सबसे पहला खुलेगा welcome to, welcome to igdtuw। इसको क्लिक करिएगा तो आपके सामने एक वेबसाइट खुलेगी indira gandhi delhi technical university for womens की। यहां पर जब आप देखेंगे तो आपको ये रोटेट होते हुए दिखेंगे उनके प्रोग्राम्स। उसमें आप सबसे पहले ध्यान रखिएगा, इसमें इनके भी बहुत सारे कोर्सेज हैं, एमबीए हुआ, एमसीए हुआ, बी बीटेक हुआ, पर ये वुमेन्स के लिए। तो आप सबसे पहले याद रखिएगा, आप जाइएगा ये पीजी कोर्सेज के लिए, ठीक है, एजुकेशन के लिए मैं बता देता हूं आपको। सबसे पहले आप जाइएगा ये वेरियस पीजी प्रोग्राम। जैसे ही आप इस पे जाएंगे तो पोस्ट ग्रेजुएट प्रोग्राम में जब जाएंगे तो आप देखिए यहां पर लिखा होगा पीजी एडमिशन, है ना, जनरल इंस्ट्रक्शंस, हेल्प डेस्क, सब कुछ लिखा होगा। फिर ये देखिए एमटेक्स की लिस्ट है, फिर एमसीए की, एम प्लान की, एमबीए की, ये सब। जैसे ही आप जाएंगे एमसीए में तो नंबर ऑफ टोटल सीट्स हैं 76। एडमिशन प्रोसेस के लिए जाएंगे तो आप इस पे क्लिक करिएगा पीजी एडमिशन पोर्टल, तो आपको एक पोर्टल खुलेगा, एक इस तरह का एक पोर्टल खुलेगा। ये वेबसाइट आएगी indira gandhi delhi technical university for womens के लिए। और इसमें सबसे इंपॉर्टेंट बात, फॉर्म भरने से पहले बच्चों मैं एक बात बोलूंगा, हमेशा पूरी इंफॉर्मेशन लीजिए फिर फॉर्म भरिए। तो यहां पर आओगे तो आपको डिपार्टमेंट इंफॉर्मेशन मिलेगी, एडमिशन ब्रोशर मिलेगा, एफएक्यू पीएचडी के मिलेंगे, एफएक्यू अलग-अलग एफएक्यू एमसीए के लिए मिलेंगे और हाउ टू अप्लाई। तो सबसे पहले आप एडमिशन ब्रोशर खोलिएगा। जैसे ही आप एडमिशन ब्रोशर खोलेंगे तो आपको मैं बता देता हूं कि पेज नंबर 1 से बहुत सारी चीजें मिलेंगी, है ना। ये जैसे ही खोलेंगे तो ये आपको पेज नंबर 1 से मिलेगी। आप केवल एमसीए जैसे ही लिखेंगे तो मैं बताता हूं एमसीए से रिलेटेड पेज नंबर सबसे पहली इंफॉर्मेशन आपको मिलेगी पेज नंबर 5 पर, बाकी सभी कोर्सेज के साथ साथ पेज नंबर जैसे ही आप 5 पे जाएंगे तो देखिए क्या इंपॉर्टेंट चीज है, admission calendar for MCA admission June July 2021। ध्यान से मेरी बात सुनिए और ये सब चीजें आपको साइट पर मिल जाएंगी, जस्ट मैं आपको इंफॉर्मेशन दे रहा हूं। Number 1, opening of admission portal receiving 1 June से स्टार्ट हुआ था। Last date for submitting थर्टीएथ जून, मैंने पहले भी बताया था कुछ बच्चों को, पर बाई चांस इसका सेशन नहीं लिया था, इसलिए पर कुछ बच्चे जो भरने से रह गए हों उनके पास अभी भी स्कोप है कि वो 30 जून तक इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। 30 जून अभी काफी समय है, आप लोग इस फॉर्म को फिल करें। फिर फॉर्म जब आप फिल करेंगे सीईटी का, कॉमन एंट्रेंस टेस्ट का, तो वो 7 जुलाई तक आपको ये बता देंगे कि कौन-कौन कैंडिडेट एलिजिबल है। कई बार ऐसा भी होता है ना, जैसे आपके ग्रेजुएशन में 60% नहीं है, आपने फिल कर दिया, या कोई और रिक्वायरमेंट है और आपने फिल कर दिया, तो 7 जुलाई को आपको ये पता चल जाएगा कि आप इसके लिए एलिजिबल हैं कि नहीं। फिर सीईटी का जो टेस्ट है वो एक है टेंथ ऑफ जुलाई और इलेवेंथ ऑफ जुलाई, इन दो दिनों में सैटरडे संडे को आपका ऑनलाइन मोड में टेस्ट होगा, कॉमन एंट्रेंस टेस्ट। और इसका टेस्ट का जो लेवल होता है मैं आपको बता दूं, बिल्कुल निमसेट पैटर्न पे है, बिल्कुल वही सिलेबस का पॉइंट है, मतलब वही सिलेबस वाला पोर्शन रहता है, बट निमसेट से कम से कम आप समझ लीजिए वन फोर्थ टाइम इजी है। यानी अगर आप निमसेट की तैयारी कर रहे हैं तो अलग से कुछ भी नहीं करना है, वही चार सेक्शंस आते हैं, उसी तरह से आपको पेपर देना है, इसलिए आपको परेशान नहीं होना उसके लिए। आपकी निमसेट की पढ़ाई में अगर आपने ये दिया तो आप अपने आप ही टॉप कर जाएंगे। फिर बात आती है रिजल्ट कब डिक्लेयर होगा, तो 15 जुलाई को उनका रिजल्ट डिक्लेयर होगा। सब कुछ इसमें दिया हुआ है, है ना। 15 जुलाई के बाद से लेके 19 जुलाई तक आप लोगों के पास ये स्कोप रहेगा कि आप देखिए दिया ड्यूरेशन ऑफ ऑनलाइन पेमेंट 15 से 19 जुलाई तक, ठीक है। सीट का अपडेट जो होगा वो 22, फिर rank wise seat allotment 24 July, last date of admission for MCA 31 July. इस तरह से आपको ये पूरा एकेडमिक कैलेंडर दिया हुआ है। इसके अलावा एमसीए से रिलेटेड और चीजें बताता हूं, आप इस प्रोस्पेक्टस में देखते चलेंगे। अब बात करता हूं मैं कि एफएक्यू, इसका पहला पेज करिए। सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि जब आप फॉर्म फिल करें तो ये एक न्यूज जरूर पूरी ध्यान से पढ़ लीजिएगा। जैसे इसमें दिया है कि क्या-क्या चीजें इंपॉर्टेंट है, कौन-कौन बच्चा एलिजिबल है, what are the eligibility criteria for MCA course. सबसे पहले दिया please refer for admission brochure, eligibility criteria only female candidate are eligible, ठीक है। व्हाट द एडमिशन प्रोसीजर यहां दिया हुआ है, सब कुछ दिया हुआ उन्होंने कि एग्जाम पैटर्न टेस्ट क्या है, ब्रोशर में मिल जाएगा, ठीक है। दिल्ली का कोई रिजर्वेशन नहीं है, ऑल इंडिया कोटा होता है, किसी तरह का कोई, सब कुछ यहाँ पर छोटे-छोटे क्वेश्चन दिए बेटा। ये क्वेश्चन पढ़ लोगे तो आप लोग को कोई कंफ्यूजन नहीं रहेगा कि कोई जो भी छोटे-मोटे डाउट आएंगे वो सब आपके इसके थ्रू क्लियर हो जाएंगे। आप ध्यान से देखिएगा, यहाँ पर एक-एक क्वेश्चन दिए हुए हैं। इवन ये तक दिया हुआ है कि I obtain 59.99% graduation, I am eligible. आप 59.99 वाले भी होंगे तो भी आप एलिजिबल नहीं होंगे। यहाँ पे आप पूरी डिटेल दी है, तो मैं आपको बोलूंगा फॉर्म भरने से पहले एक बार इस पूरे पेज को जरूर पढ़ लीजिएगा, एफएक्यू को, जिससे आपको कोई भी क्वेश्चन, कोई भी डाउट आ रहे हैं तो वो दूर हो जाएंगे। एक बार ब्रोशर पे फिर आऊंगा, ब्रोशर में जरा अगला एमसीए के लिए खोलिएगा।
यस, अब देखिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या दिया, ये ध्यान से सुन लीजिए आप। ये मैंने इसलिए बोला, कई लोग एलिजिबिलिटी को लेके कंफ्यूज होते हैं। Bachelor degree of any regular university any discipline with at least 60% marks in aggregate and must also have passed mathematics subject core और इलेक्टिव, मतलब आपका हो सकता है 10+2 लेवल और सीबीएसई और any other recognized exam equivalent to, ठीक है। एक और बात दी हुई है, BCA, BIT, BIS of recognized university of at least 3 year duration और any qualification recognized equivalent and 60% aggregate। और अगर आप रिजर्व कैटेगरी के हैं तो 10% का रिलैक्सेशन है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा आप। अच्छा, इसमें एक बात और बोला है कि पहले तो ये अपने सीईटी महाराष्ट्र के थ्रू आपको एडमिशन देंगे। देखिए क्लियर, वो सॉरी सीईटी महाराष्ट्र बोल रहा हूँ, सीईटी के थ्रू आपको एडमिशन देंगे। इसके साथ साथ if seat remains vacant, applicant having valid NIMCET rank shall be considered in spot round. अगर किसी बच्चे का, मान लीजिए इनके कॉलेज में आपने जो सीईटी इनका एग्जाम होता है वो आपने एग्जाम दिया कॉमन एंट्रेंस टेस्ट, अगर सपोज उसके बाद भी कोई सीट वैकेंट रह जाती है तो निमसेट की रैंक से ये लोग आपको एडमिशन दे सकते हैं। यहाँ पर टोटल जो 76 सीट्स हैं वो किस तरह से किस किस कैटेगरी में कैसे मिलेंगी ये पूरी डिटेल दी हुई है। ओके, इसके अलावा नेक्स्ट करिए, ये यहाँ पर हेल्प डेस्क नंबर दिए हुए हैं जिससे कि आप अपने बारे में पता कर सकते हैं। अच्छा, एक और इंपॉर्टेंट बात बतानी जो एफएक्यू में इन्होंने क्लियर करी हुई है कि मान लीजिए अगर किसी बच्चे का ट्वेल्थ में मैथ्स नहीं है तो क्या वो एलिजिबल है, तो उसमें उन्होंने क्लियरली मेंशन किया कि अगर आपका ट्वेल्थ में मैथ्स नहीं है तो भी अगर आप बीसीए या बीएससी आईटी कर रहे हैं तो आप इसमें एलिजिबल होंगे। मैं बताता हूं क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर 6 देखिए जरा ध्यान से, ये बड़ा इंपॉर्टेंट लाइन है। I did not have mathematics at 10+2 level, can I still apply for the entrance? If you have, सुनिए ध्यान से, if you have BCA, BIT, BIS degree from any recognized university of at least 3 year duration with at least 60% marks in aggregate of any qualification, you are, फिर आपके लिए 10+2 में मैथ्स कंपलसरी नहीं है। ये एक इंपॉर्टेंट बात है। तो मैं आप सभी लोगों को एक बात बोलना चाहूंगा, इवन इन्होंने प्लेसमेंट के भी लिस्ट दी हुई है कि कौन-कौन सी कंपनी, अमेजॉन जैसी बड़ी-बड़ी कंपनी, माइक्रोसॉफ्ट जैसी कंपनी जाती है। अगर हम प्लेसमेंट के टर्म की बात करें तो 6 टू 8 लाख एवरेज प्लेसमेंट मान सकते हैं, हाईएस्ट 20 लाख के ऊपर भी जा सकता है, 80 से 90% तक प्लेसमेंट है। तो गर्ल्स के लिए एक अच्छा यूनिवर्सिटी है। आप लोग गर्ल्स जो भी ये मेरा सेशन सुन रही हैं उनको अप्लाई करें। पर अप्लाई करने से पहले मैं आपको बोलूंगा, मैंने आपको एक बेसिक इंफॉर्मेशन दी है, आप सबसे पहले इसकी प्रॉपर वेबसाइट पे जाइएगा, इंफॉर्मेशन ब्रोशर को पूरा अच्छे से रीड करिएगा, एमसीए क्लिक करके एमसीए से रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन लीजिएगा।
फिर उसके बाद फॉर्म फिल करिएगा, फॉर्म फिल करके सबमिट करिए। अभी 30 जून तक के लिए समय आपके पास, आप समय रहते हुए जमा करिए। 10 जुलाई को इसका एग्जाम होगा, इसका एग्जाम जरूर दीजिए। और एक सिवा आपका अगर इसमें अच्छी रैंक लगती है, कई बच्चे ऐसे भी हैं, मैं आपको बता दूं कि जिनकी रैंक अच्छी होती है, अगर एनआईटी त्रिची, सूरतकल, कैलीकट के बाद देखा जाए तो कई लोग ऐसे भी हैं गर्ल्स में जो कि दिल्ली यूनिवर्सिटी लेना पसंद करती है वुमेन्स के लिए। तो आप इस कॉलेज का फॉर्म भरिए, कोई डाउट हो तो आप लोग ये इसके डिस्क्रिप्शन में या क्वेश्चन हमको भेजिएगा, मैं बता दूंगा उससे रिलेटेड डाउट। बट कोई भी क्वेश्चन पूछने से पहले मैं बोलूंगा एक बार इंफॉर्मेशन ब्रोशर पूरा पढ़ें, एफएक्यू पढ़ें, सब कुछ डाउट जो आपके हैं वो दूर हो जाएंगे। तो इस फॉर्म को भरिए। All the best, thank you.